स्क्रिप्ट का मतलब क्या होता है? देखिए, स्क्रिप्ट का मतलब होता है टेक्स्ट, यानी कि written part, text of any play, text of any motion picture या फिर टेक्स्ट ऑफ रेडियो प्रोग्राम। आप मूवीज देखते हैं तो मूवीज में क्या होता है कि पूरी कहानी होती है, रिटन फॉर्म में एक्टर्स को दी जाती है, वो एक्टर्स उस कहानी के अकॉर्डिंग जो है अपना अपना रोल प्ले करते हैं मूवीज़ में और फिर आप पूरी एक कंप्लीट मूवी बन जाती है। तो एक्टर और जो हीरो हीरोइन होते हैं, विलन होते हैं, वो किसके बेसिस पे अपनी एक्टिंग कर रहे होते हैं? जो स्क्रिप्ट उनको दी जाती है। तो स्क्रिप्ट क्या हो गया? टेक्स्ट, यानी कि रिटन मटेरियल। तो transactional analysis में जो पर्सन्स की लाइफ है, जो डिफरेंट डिफरेंट ह्यूमन बीइंग है, उनकी जो लाइफ है उसको प्ले समझा गया है और उस प्ले में जो रिटर्न मटेरियल होता है, यानी जो टेक्स्ट होता है जिसके अकॉर्डिंग हम ह्यूमन बींग्स अपना अपना जो है प्ले करते हैं, अपना अपना रोल परफॉर्म करते हैं, वो इस life script कहलाता है। क्लियर? तो life script क्या हो गया? Life script of a person is his life plan with which he lives and behaves, यानी कि एक ह्यूमन बीइंग जिसके बेसिस पे रहता है, जिसके बेसिस पे बिहेव करता है, उसी को हम life script कहते हैं। आपने देखा होगा कि life script जो है ना, ये चाइल्डहुड से ही बन जाती है। चाइल्डहुड में आप अनकॉन्शियसली जो है अपना जो है एक life script तैयार कर लेते हैं। कहाँ किसके बेसिस पे तैयार करते हैं? आपके आसपास जो चीज़ हो रही होती है ना उसको देख के, आपके पेरेंट्स जो आपसे बोलते हैं उसको देख के, या फिर आसपास दूसरे लोग जो कुछ कर रहे हैं उसको देख के जो है आप अपना एक life script तैयार कर लेते हो कि आपको क्या करना है और कैसे बिहेव करना है। अब सपोज करिए कि कोई पर्सन है, वो आप देख रहे हो कि वो बहुत गुस्से वाला है, तो आप उसके साथ अलग तरीके से बिहेव करोगे, आपने उसके साथ बिहेव करने का तरीका अपने माइंड में फिक्स कर लिया है। इसी तरीके से कोई हंसमुख आदमी है तो आप उसके तरफ जो है उसके साथ जो है अलग तरीके से बिहेव करोगे, तो उसके साथ बिहेव करने का आपने स्क्रिप्ट जो है अलग तैयार कर लिया है। तो life script यही होता है कि आप किस तरीके से जो है रहते हो, किस तरीके से बिहेव करते हो, उसका पूरा plan, complete plan of living, यानी कि आप किसके साथ कैसे रहोगे, आप अकेले रहोगे तो कैसे रहोगे, आप दूसरे के साथ रहोगे तो कैसे रहोगे, आप अपनी नीड्स को फुलफिल करने के लिए कैसे काम करोगे। नॉर्मली क्या होता है कि आप सपोज करें कि एक फैमिली है, वो बच्चा जो है अपने पेरेंट्स को देख रहा है कि वो लोग अपनी सभी इंजॉयमेंट को छोड़कर वो मेहनत करके अपने जो ज़िंदगी चलाने के लिए जो बेसिक रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करने के लिए काम कर रहे हैं। तो जब बड़ा होता है ना तो उसके माइंड में भी ये स्क्रिप्ट तैयार हो जाता है कि उसको भी मेहनत करनी है, क्योंकि इंजॉयमेंट कुछ नहीं होता है, उसको अपनी नीड्स पूरी करने के लिए मेहनत करना होगा। तो इससे क्या होता है कि वो लाइफ को एंजॉय करना छोड़ के सिर्फ मेहनत करता है, तो वो उसका स्क्रिप्ट तैयार हो जाता है। तो स्क्रिप्ट हम कहीं अलग से तैयार लिखा नहीं आता है, हमारी ह्यूमन बीइंग का जो लाइफ का स्क्रिप्ट होता है वो कहीं से लिखा नहीं आता, वो हम आसपास लोगों को देख के ही अपना स्क्रिप्ट तैयार करते हैं और उसी स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग जो है हम परफॉर्म करते हैं। A person act according to his script, यानी कि उसने जो भी अंडरस्टैंडिंग बना ली आसपास के लोगों को देख के, उसी के अकॉर्डिंग जो है वो परफॉर्म करता है, which is based on what he expect और how he views his life position. तो आसपास के लोगों को देखकर जो भी वो समझता है उसके अकॉर्डिंग वो अपने माइंड में अपनी स्क्रिप्ट तैयार कर लेता है कि मुझे ऐसे ऐसे अपनी ज़िंदगी जीनी है, और उसके अकॉर्डिंग वो काम करने लगता है, परफॉर्म करने लगता है। ये प्लान जो है वो पॉजिटिव हो सकता है, यानी कि पॉजिटिव वे में हो सकता है या फिर निगेटिव वे में हो सकता है। आप देखते हैं कुछ लोग चोर बन जाते हैं, कुछ लोग जो है गलत काम करने जाते हैं, वहीं पर कुछ लोग अच्छा काम करके जो है अपनी ज़िंदगी को जीते हैं, कुछ लोग गलत काम करके ज़िंदगी को जीते हैं। और कुछ लोग को आप देखे होंगे उनकी लाइफ जो है रिपीट होती रहती है, घर से निकले ऑफिस गए, ऑफिस से घर आए, फिर गए ऑफिस, फिर घर चले आए, तो सर्कुलर भी होता है। तो अलग-अलग जो है आप लोगों को देख पाएंगे कि जो अलग-अलग रोल परफॉर्म कर रहे होते हैं वो अपनी लाइफ में। तो ये जो स्क्रिप्ट होता है कैसे डेवलप होता है, जैसे कि हमने पहले बताया कि स्क्रिप्ट दूसरे को देख के आपके पेरेंट्स आपसे क्या बोलते हैं उससे, या फिर आपके आसपास क्या हो रहा है उसको ऑब्जर्व करके जो है आप स्क्रिप्ट तैयार करते हैं अपना कि आपको कैसे परफॉर्म करना है। तो उसमें एक आता है मॉडलिंग। मॉडलिंग का मतलब आप मॉडल देखते हो, किसी को अपना रोल बना लेते हो, रोल मॉडल बना लेते हो। आप किसी को आपने देखा कि जैसे धीरू भाई अंबानी जी को देखा कि उन्होंने जो है गरीबी को झेलते हुए भी जो है आज रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है सेटअप कर दी है, तो आपने उनकी सक्सेस स्टोरी को पढ़ा और उसके बेसिस पे आपने भी अपना काम करना स्टार्ट कर दिया। अब सपोज करें कि कोई पर्सन है, आपका दोस्त है, आपका आपके सीनियर है, उन्होंने मेहनत की, बारह घंटे पढ़ाई की और आईएएस बन गए, तो उन्होंने जिस जिस बुक से जैसे जैसे टाइम टेबल सेट करके पढ़ाई की वही चीज़ आप भी फॉलो करने लगते हो। तो आप जो है आपकी स्क्रिप्ट क्या होगी उसके अकॉर्डिंग आपने फॉलो कर ली। तो मॉडलिंग, एट्रीब्यूशन या सजेशन, यहाँ पे क्या होता है कि दूसरे लोग जो आपको बताते हैं या सजेशन देते हैं उसके अकॉर्डिंग जो है आप जीना स्टार्ट कर देते हैं। आपके टीचर हो गए या फिर कोई भी आप जिसको फॉलो करते हैं या फिर आपका मेंटर हो गया, उन्होंने आपको बताया कि आप इस तरीके से काम करो, आप जो है सक्सेस पाओगे, आप उसके अकॉर्डिंग अपना जो है जीना, जीवन जीना स्टार्ट कर देते हैं या फिर उसके अकॉर्डिंग लिविंग या फिर उसके अकॉर्डिंग बिहेव करना स्टार्ट कर देते हैं। तो वही चीज़ life script कहलाती है। क्लियर? तो मैकलैंड के व्यू के अकॉर्डिंग जो है दो तरीके से लोग अपना life script बनाते हैं। एक होता है कि अचीवमेंट ओरिएंटेड पर्सन होता है, make their script on the basis of success oriented person, यानी कि जो लोग सक्सेस पा चुके होते हैं उनकी जो है बुक्स पढ़ के, उनके बारे में वीडियोस देख के, उनके बारे में नॉलेज लेकर उनके अकॉर्डिंग वो अपनी स्क्रिप्ट तैयार करते हैं। इसी तरीके से दूसरे लोग होते हैं power oriented person, scripts make their script on the basis of stories of risk, यानी कि जो जिन लोगों ने रिस्क लेकर कोई अचीव किया होता है उनकी स्टोरीज पढ़ के वो अपनी स्क्रिप्ट तैयार करते हैं कि उनको किस तरीके से काम करना है। तो दो तरीके से जो है लोग अपनी स्क्रिप्ट तैयार करते हैं। नॉर्मली हम स्क्रिप्ट जो भी हमें अपने लाइफ को कैसे जीना है, हमें कैसे बिहेव करना है, किसके साथ कैसा बिहेव करना है, वो हम अपने आसपास के लोगों को देख के ही बनाते हैं। और ख़ासकर सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है आपके पेरेंट्स और आपके जो नियर जो क्लोजली लोग होते हैं, रिलेटिव्स होते हैं, उनको देखकर जो है आप अपनी life script तैयार करते हो। आप देखोगे कि गांव एरिया में सरकारी नौकरी की ज़्यादा लोग होती है, जो वहाँ पे लड़के लोग होते हैं, जो गर्ल्स बॉयज़ होते हैं, वहाँ पे जो स्टूडेंट्स निकलते हैं उनके अंदर जो है गवर्नमेंट जॉब पाने की ज़्यादा ललक होती है। क्यों? क्योंकि उनके आसपास के एरिया में गवर्नमेंट जॉब को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। तो उनके अकॉर्डिंग क्या हो जाता है कि हमें गवर्नमेंट जॉब ही पाना है, उसके अकॉर्डिंग फिर अपना बिहेवियर, अपना लिविंग स्टार्ट कर देते हैं। वहीं पर अगर आप मेट्रो सिटीज़ में जाओ तो वहाँ पर गवर्नमेंट जॉब नहीं बल्कि वहाँ पे अपने करियर को ग्रो करना होता है, उनको नाम कमाना होता है। वो गवर्नमेंट जॉब से हो चाहे वो प्राइवेट जॉब से हो, उनके इससे मतलब नहीं, उनको अपना इमेज बनाना है, उनको अपना नाम कमाना है, एक सोसाइटी में इज्जत कमानी होती है, तो वो उनका अलग life script हो जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि आपके आसपास के लोग किस तरीके से हैं। नेक्स्ट टॉपिक है life position, यानी कि लाइफ में आप अपने आप को कहाँ आंकते हैं दूसरे के कंपैरिजन में। ये बेसिक मतलब है, जनरल मतलब है कि life position का मतलब कि लाइफ में आप दूसरे को कैसे आंकते हैं और अपने आप को कैसे आंकते हैं, यानी कि आपका अपने के लिए क्या अजम्पशन है और दूसरे के लिए क्या अजम्पशन है। जैसे कि अब सपोज ये कोई काम है, तो वो कोई काम जो एक टास्क है वो आपको ऑफिस में मिल गया, उस टास्क को कंप्लीट करने के लिए आप कैसे देखेंगे, आपका अजम्पशन क्या होगा कि क्या आप उसको कर सकते हो या फिर दूसरा उसको कर सकता है, यानी दोनों मिलकर कर सकते हो, या फिर आप नहीं कर सकते हो दूसरा कर सकता है, या फिर दूसरा नहीं कर सकता आप ही कर सकते हो, या फिर दोनों ही नहीं कर सकते, एक काम ही बेकार है, इसको इससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपके पास ये अजम्पशन हो सकते हैं। तो यही life position कहलाता है कि यानी आप अपने आप के बारे में क्या अजम्पशन रखते हैं और दूसरे के बारे में क्या अजम्पशन रखते हैं और उसके हिसाब से कैसे आप बिहेव करते हैं, ठीक है। तो refers to specific behaviour towards other that an individual learns on the basis of certain assumption. तो ये अजम्पशन कहाँ से होती है? अजम्पशन हमारे एक्सपीरियंसेस से ही आते हैं जो हम अपने बारे में और दूसरे के बारे में बनाते हैं। जैसे कि आप आपने देखा कि एक बार किसी बच्चे ने कोई काम किया, वो काम वो नहीं कर पाया, तो अब हम अज्यूम कर लेते हैं कि वो काम नहीं कर पाएगा। और हमने कोई काम किया और एक बार में ही वो सक्सेसफुल हो गए, तो हमारा अजम्पशन हमारे लिए ये हो गया कि हम ये काम कर ही लेंगे, हमसे अच्छा कोई नहीं कर सकता है। तो ये हमारा एक्सपीरियंसेस से आता है। क्लियर? तो अजम्पशन में क्या हो गया कि assumption about self plus assumption about others, यही life position दिखाता है। लाइफ में आपकी पोजीशन क्या है, आप ओके हो या सामने वाला ओके है, या दोनों ओके हो या फिर दोनों ही ओके नहीं हो। क्लियर? तो Perception अबाउट अदर, आप life position के बेसिस पे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आपका दूसरे के लिए क्या Perception है और आप वर्दी हो या नहीं हो, या फिर सामने वाला वर्दी है या नहीं, यानी कि बेनिफिशियल है या नहीं है, आप इस life position के अकॉर्डिंग पता कर सकते हो। तो life position जो है, ये कॉन्सेप्ट जो है एरिक बर्ने ने दिया था और उन्होंने अपने आर्टिकल जो क्लासिफिकेशन ऑफ पोजीशन के नाम से आर्टिकल था उसमें life position को डिवाइड किया था फोर पार्ट में, फोर कैटेगरीज में। तो सबसे पहला था कि I am okay you are okay, ये इंटरपर्सनल बिहेवियर में आता है। तो I am okay यानी कि दो लोगों के बीच में, तो I am okay यानी कि यहाँ पे किसी भी इंडिविजुअल का अजम्पशन अपने लिए क्या है कि वो ओके है, यानी कि वो अच्छा है, वो कोई काम कर सकता है। वहीं पे यू आर ओके यानी कि आप भी अच्छे हो, आप भी काम कर सकते हो, तो यानी कि गुड गुड वाला माहौल हो गया यहाँ पे। तो यानी कि क्या हो गया, गुड life position. इस पोजीशन को क्या कहते हैं, गुड life position, यानी कि जिंदगी अच्छी है, सब लोग अच्छे लोग हैं, ठीक है। I am okay you are okay, clear. वहीं पे दूसरा जो है वो I am okay you are not okay. यहाँ पे क्या हो गया कि मेरे लिए अपना अजम्पशन क्या है कि मैं अच्छा हूँ, मैं ये काम कर सकता हूँ, मैं कोई भी काम कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन सामने वाले के लिए क्या अजम्पशन है कि वो काम नहीं कर सकता, ही इज नॉट ओके, वो ओके नहीं है। तो इसको हम कहते हैं पैरामॉइड पोजीशन। पैरानॉइड पोजीशन का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे हम दूसरे को समझने की कोशिश नहीं करते हैं। वहीं पे दूस-, तीसरा है I am not okay you are okay. यहाँ पे क्या हो गया, ये डिप्रेशन टाइप का हो गया कि मैं अपने बारे में हीन भावना रखता हूँ, मुझे लगता है कि मैं कुछ कर ही नहीं सकता हूँ। बहुत लोगों को आपने देखा होगा वो अपने आप से ही कहते हैं कि मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरे से कुछ नहीं होगा, मैं बेकार हूँ। तो ये हो गया I am not okay you are okay, मैं नहीं कर सकता लेकिन तुम कर सकते हो, तुम प्लीज़ करो, ठीक है। तो ये फीलिंग आ जाती है। तो ये इस पोजीशन को कहते हैं I am not okay you are okay, यानी कि डिप्रेसिव पोजीशन, यानी कि एक पर्सन अपने आप को डिप्रेशन में चला जाता है। क्लियर। और नेक्स्ट है that is I am not okay you are not okay, यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि हमारी ज़िंदगी से मोह भंग हो चुका होता है, हम मानते हैं कि सब कुछ बेकार है, ना मैं अच्छा हूँ ना तुम अच्छे हो, ये बेकारी ज़िंदगी बेकार है। तो इस पोजीशन को हम कहते हैं फर्टाइल, अ, पोजीशन, यानी कि यूजलेस है, कोई सब कुछ यूजलेस है, कोई भी चीज़ यहाँ पे वर्दी नहीं है। तो एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले आता है I am okay you are okay, यानी कि गुड पोजीशन।
तो यहाँ पे क्या होता है कि individual has large number of okay experiences with others, यानी कि जब कोई इंडिविजुअल लोगों से मिलता है तो उसको सब लोग अच्छे अच्छे लोग मिलते हैं और अच्छा एक्सपीरियंस लेता है, यानी कि आपने किसी के लिए अच्छा काम किया और सामने वाले ने भी आपके लिए अच्छा काम किया, उसको कोई बुरा मिला ही नहीं, तो यहाँ पे उसको लाइफ में क्या पोजीशन बन जाती है कि मैं भी ओके हूँ और सब, सब लोग बाकी लोग भी ओके हैं, तो पॉजिटिव आती है। तो feel the life is worth living, उसको लगता है कि ज़िंदगी जीना अच्छा है, ज़िंदगी जीनी चाहिए और अच्छे से जीनी चाहिए। Have confidence in self and trust in others, तो उसको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होता है और साथ ही साथ दूसरे के ऊपर ट्रस्ट भी होता है, और इससे क्या होता है कि life position अच्छी होगी, गुड एक्सपीरियंसेस आते हैं। तो यहाँ पे जो ईगो स्टेट की बात करें कि कौन सा ईगो स्टेट होता है इस पोजीशन में, तो इस पोजीशन में एडल्ट ईगो आता है, यानी कि एडल्ट टू एडल्ट जो है बातचीत होती है। हैप्पी चाइल्ड ईगो रहता है, नर्चरिंग पेरेंट ईगो यहाँ पे काम करता है। तो मैनेजर इस टाइप पे अगर हम बात करें कि मैनेजर्स कैसे होते हैं, manager delegate authority and feel comfortable with spread of authority. यहाँ पे मैनेजर्स क्या होते हैं, जो अगर किसी कंपनी में मैनेजर्स है और वो I am okay you are okay वाले life position पे है तो अपनी अथॉरिटी को डेलीगेट करेगा। क्या होता है कि हम कुछ लोग होते हैं कि डर के मारे कि सामने वाला पता नहीं कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, हमें पता नहीं होता उसके बारे में, तो हम अज्यूम कर देते हैं कि वो नहीं कर पाएगा, तो इस चक्कर में हम उसको अथॉरिटी डेलीगेट नहीं करते हैं या फिर अथॉरिटी को स्प्रेड नहीं करते हैं। तो यहाँ पे I am okay you are okay type में अगर कोई मैनेजर है तो वो डेलीगेट करेगा उसको, क्योंकि पता है कि मैं भी कर सकता हूँ, सामने वाला भी कर सकता है, और वो अथॉरिटी को, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को जो है डेलीगेट करता है और कंफर्टेबल फील करता है। तो that is I am okay you are okay, clear, यानी कि हम दोनों मिलकर कर, काम कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है that is I am okay you are not okay. But obvious बात है यहाँ पे क्या हो गया कि individual thinks whatever he is doing is right and other are wrong, यानी उसको लगता है कि जो मैं कर रहा हूँ वही सही है, सामने वाला जो कर रहा है वो गलत है। तो इस जब ये अजम्पशन होता है किसी पर्सन का तो वो I am okay you are not okay वाले life position पे होता है। Feel to be superior than other, उसके अंदर क्या फीलिंग होती है कि वो सबसे ऊपर है, उसके जैसा कोई है ही नहीं, उसको ऐसा भा-, ऐसा जो है अजम-, अजम्पशन अपने बारे में होता है। View other as incompetent, blame other for everything. वो क्या है, वो दूसरे को इनकॉम्पिटेंट समझता है कि वो कुछ नहीं कर सकता है और ब्लेम करता है कुछ भी, अगर कुछ गलत हो जाता है तो उस दूसरे को ही ब्लेम करके ये तुम्हारी गलती से हुआ है, मेरा कुछ नहीं था, मैंने तो ऐसा कहा था, तुमने गलत किया, तो उस दूसरे को ही किसी भी गलती के लिए ब्लेम करेगा। डिस्ट्रस्टफुल life position होता है यहाँ पे। डिस्ट्रस्टफुल क्यों होता है, क्योंकि जो पर्सन है वो दूसरे पर ट्रस्ट ही नहीं करता है, जब दूसरे पर ट्रस्ट ही नहीं करेगा तो डिस्ट्रस्ट life position यहाँ पे आएगा। Operate with rebellion child ego और क्रिटिकल पेरेंट ईगो। यहाँ पे ईगो स्टेट की बात है तो कौन सा ईगो स्टेट होता है, रेबेलियन चाइल्ड, यानी कि लड़ता झगड़ता रहेगा। बट ऑब्वियस बात है कि जब आपको दूसरे पे ट्रस्ट ही नहीं रहेगा तो आप उससे लड़ोगे झगड़ोगे। क्लियर। क्रिटिकल पेरेंट ईगो हमेशा कुछ ना कुछ जो है वहाँ पे क्रिटिसाइज करता रहेगा दूसरे पर्सन को। तो these people are not suitable for higher position as they do not trust subordinate, do not believe in delegation of authority. तो इस टाइप के लोग क्या होंगे, दूसरे पे विश्वास ही नहीं करेंगे तो उसको डेलीगेट ही नहीं करेंगे कोई काम, तो जब दूसरे को डेलीगेट नहीं करेंगे तो सही से मैनेज नहीं कर पाएंगे। तो इस टाइप के मैनेजर्स वो ऑफ जो बिजनेस के लिए होते हैं वो सही नहीं होते हैं। क्लियर। नेक्स्ट जो है that is I am not okay you are okay, depressive वाला पोजीशन कि यहाँ पे क्या लगता है सामने वाले को वो खुद ही कॉन्फिडेंट नहीं होता कि उसको लगता है कि वो कुछ कर ही नहीं सकता है। तो जब आप कुछ कर ही नहीं सकते हो तो अगर आपको किसी कंपनी ने मैनेजमेंट का पार्ट बना लिया तो आप तो सही डिसीजन मेकिंग कर ही नहीं पाओगे। क्लियर? तो इस केस में क्या होगा कि मैनेजमेंट कहीं ना कहीं खराब जाएगी। तो I am not okay you are okay, यहाँ पे क्या होता है कि सामने वाले को लगता है कि वो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन हाँ जो उसके सामने है वो दूसरा बंदा कर सकता है। Common to person who feel powerlessness in comparison to other, उसको लगता है कि मैं कमजोर हूँ, सामने वाला मजबूत है। ठीक है, ये एक चीज़ आ जाती है। तो यहाँ पे उसको सेल्फ कॉन्फिडेंस कम होता है। When a person thinks one can do better than him, तो इस केस में ये I am not okay you are okay वाला life position आता है। जब उसको लगता है कि सामने वाला अच्छे काम कर सकता है, अच्छे से कर सकता है कोई काम और मैं अच्छे से नहीं कर सकता हूँ, तो इस केस में आता है। They have tendency to withdraw, experience depression and in extreme case become suicidal. तो इस टाइप के लोग जिनको लगता है कि वो बेकार है और सामने वाला अच्छा है, तो उनके केस में होता है कि वो जल्दी से कोई किसी भी काम से बाहर हो जाते हैं, यानी कि विड्रॉ कर लेते हैं, वो हार मान जाते हैं, बहुत जल्दी हार मान जाते हैं। वहीं पर वो डिप्रेशन एक्सपीरियंस करने लगते हैं, उनको लगता है कि वो परेशान है, डिप्रेस हो जाते हैं, सब लोगों से अलग हो जाते हैं और इन एक्सट्रीम केस वो सुसाइड करने के भी कमिट करने लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो डिप्रेस हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाएंगे, उनको लगता है कि वो बेकार हैं, वो कुछ कर ही नहीं सकते हैं। तो इस केस में क्या होता है कि इंसान सोचता है कि हम मर ही जाते हैं। आपने बहुत सारे बच्चों को देखा होगा कि एग्जाम में फेल हो जाते हैं, किसी पर्टिकुलर एग्जाम में, कंपटीशन एग्जाम में फेल हो जाते हैं, तो उनको लगता है कि उनकी ज़िंदगी बेकार है, अब वो कुछ कर ही सकते हैं और वो सुसाइड कमिट कर लेते हैं। जबकि ऐसा नहीं होता है, सुसाइड करना लास्ट ऑप्शन नहीं होता है। भाई आपने एक एग्जाम फेल किया, वहाँ पर तो मल्टीपल ऑप्शन अवेलेबल हैं जहाँ पे आप अपना करियर बना सकते हो। लेकिन वही चीज़ है कि life script हम ऐसा तैयार कर लेते हैं कि हमको लगता है कि सिर्फ हमें सरकारी नौकरी पानी है, सरकारी नौकरी नहीं मिली तो हमारी ज़िंदगी बेकार है, तो ऐसा नहीं होता है। क्लियर? तो they undervalue their skill, remain dissatisfied with their life. तो इस टाइप के जो life position में होते हैं जिनको लगता है कि वो कुछ नहीं कर सकते, वो अपने स्किल्स को अंडर वैल्यू करते हैं, क्योंकि उनको पता नहीं होता भाई आ, सारे लोग सभी चीज़ में एक्सपर्ट नहीं हो सकते, लेकिन जब आप जिस इस चीज़ में एक्सपर्ट हो उस चीज़ को छोड़ के किसी दूसरे में ट्राई करोगे तो कहीं ना कहीं आपको उसमें हार का सामना करना पड़ेगा। तो आपको अपने स्किल्स को समझना होगा, उसको वैल्यू करना होगा, आपके क्या स्किल है उसके अकॉर्डिंग आपको काम करना होगा। ये हमेशा डिससेटिस्फाइड होते हैं, क्यों? बट हो कि जब डिस्ट्रेसफुल होंगे उनको लगेगा कि हम कुछ कर नहीं सकते, तो डिससेटिस्फाई अपने आप में होंगे ही। इस टाइप के मैनेजर्स अनहैप्पी होते हैं और कोई भी काम करते हैं तो उनको गिल्ट फील होता है, उनको लगता है कि यार ये नहीं किया होता तो अच्छा होता, या फिर कुछ करते हैं और सामने वाले की तरफ से निगेटिव जो है इंप्रेशन आ जाता है तो उनको अपने ऊपर गिल्ट होता है कि मैंने ये क्यों किया, तो यानी कि उनको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं होता है। वहीं पे जो next life position that is I am not okay you are not okay, ये क्या है? ये यूजलेस वाला पोजीशन है कि यहाँ पे लगता है कि ना तुम, तुम भी बेकार हो, मैं भी बेकार हूँ, सब कुछ बेकार है, यहाँ ज़िंदगी जीना बेकार है। Taken by those person who lose interest in living, ये पोजीशन किसके द्वारा लिया जाता है? जिनको लिविंग में इंटरेस्ट नहीं, यानी कि अब उनको जीवन जीना व्यर्थ लगता है, तो उस टाइप के लोग होते हैं। They feel life is not worth living, उनको लगता है कि ज़िंदगी जीना बेकार है, कोई फायदा नहीं है ज़िंदगी जीने का। In extreme case they commit suicide और होमिसाइड। तो इस एक्सट्रीम केस में क्या होता है कि ये लोग सुसाइड कर लेंगे या घर छोड़ के पहाड़ों पर चले जाते हैं, तो इस टाइप के लोग होते हैं। नो सेल्फ कॉन्फिडेंस के कोई सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं होता है, ना ही ये किसी दूसरे पर ट्रस्ट करते हैं। और इस टाइप के मैनेजर डिसीजन मेकिंग में लेट करते हैं, प्रॉपर डिसीजन नहीं कर सकते, कंफ्यूज होते हैं और दूसरे पे डिपेंड रहते हैं कि दूसरा आके जो है कोई डिसीजन मेकिंग कर देगा।
ठीक, तो ये चीज़ें होती है I am not okay, you are not okay. तो ये लाइफ पोजीशन होती है, यानी कि आपका अपने लिए क्या अजम्पशन है, दूसरे के लिए क्या अजम्पशन है, उसी के बेसिस पर आप जो है बिहेवियर भी शो करोगे। क्लियर? भाई दूसरे को आप ज़्यादा आंकते हो तो उसके अकॉर्डिंग आप क्या, जब भी वो आएगा तो आप उससे डरे से में रहोगे, उसके सामने आप जो कॉन्फिडेंट नहीं रह पाओगे। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि आप कमजोर हो, सामने वाला मजबूत है। तो ये आप अपने बारे में क्या सोचते हो, दूसरे के बारे में क्या सोचते हो, ये दोनों पर ना बहुत मैटर करता है कि आपकी बिहेवियर, आपका जो लिविंग है वो कैसे रहेगा। ठीक, आप अपने बारे में अच्छा सोचोगे, सामने वाले के बारे में अच्छा सोचोगे तो गुड गुड पोजीशन रहेगा, अच्छी लिविंग होगी। आप अपने बारे में ही खाली सोचोगे, सामने वाले को कमज़ोर समझोगे तो इस केस में भी जो है कहीं ना कहीं जो है नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। आप जो है अपने बारे में अपने को कमज़ोर समझोगे, सामने को मजबूत समझोगे तो भी नेगेटिव इंपैक्ट है। वहीं पे दोनों ही दोनों को ही बेकार समझ रहे हो, अपने को भी सामने वाले को, तो भी नेगेटिव इंपैक्ट है। तो सबसे जो बेस्ट पोजीशन होता है क्या होता है, I am okay you are okay, यानी कि आपको अपने ऊपर भी कॉन्फिडेंस होना चाहिए और सामने वाले पे भी कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट होना चाहिए। That is the best life position. Wish you all the best, keep watching.